हे फ्रेंड्स, मैं हूँ पारुल और आज हम बना रहे हैं बहुत ही इजी और क्विक सी डेजर्ट जो झटपट बनके तैयार होगी। उसको बनाने में सिर्फ ब्रेड और कस्टर्ड पाउडर मेन इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए।
अगर आपको मेरे रेसिपीज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो के नीचे दिया गया लाइक का बटन प्रेस करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
तो एक पैन में एक कटोरी चीनी डाली मैंने और एक कटोरी पानी, उसी कटोरी से नाप के सारा मेज़रमेंट किया है। पाँच मिनट के लिए इसको हमें पका लेना है मीडियम से हाई फ्लेम रखते हुए। थोड़े से केसर के धागे डाल दिए हैं। यहाँ पर देखिए तो पाँच मिनट हो गए हैं और जो चाशनी है बनके तैयार है। एक दूसरा पैन लिया मैंने, इसमें दो कटोरी दूध डाल देंगे। तो यहाँ पर फुल क्रीम दूध मैंने डाला है, आप चाहें तो कोई भी दूध इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको ढककर उबाल आने का वेट करेंगे। जैसे ही उबाल आएगा इसको चला देंगे एक बार इस तरीके से। और साथ में यहाँ पर थोड़ा सा दूध मैंने और लिया है, लगभग वन फोर्थ कटोरी, और इसमें दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर डाल दिया है। ये वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर है, आप कोई भी कस्टर्ड पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको उबलते हुए दूध में डाल देंगे और विस्कर की मदद से चला देंगे। ये दो चम्मच चीनी डाली मैंने। तो इस तरीके से अच्छे से आप इसको चलाएं ताकि इसमें लम्प्स ना पड़े। और इसको लगभग दो मिनट तक ही हम पकाएंगे, ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो दो मिनट के बाद ये देखिए कुछ इस तरीके से हो गया है। ये कस्टर्ड हमें बहुत गाढ़ा नहीं चाहिए, बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। तो इसको साइड में रख देते हैं। आगे आ जाते हैं। यहाँ पर मैंने ब्रेड ली है, लगभग छः ब्रेड ली हैं मैंने यहाँ पर। और इनको चाहें तो आप इस तरीके से बड़ा पीस काटें या फिर इनको इस तरीके से थोड़े और छोटे से ट्रायंगल में काट लें, जैसे भी आपको पसंद हो। तो मैंने एक ब्रेड में से चार पीस करके यहाँ पर ट्रायंगल लिए हैं। अब आ जाते हैं आगे इनको फ्राई करने के प्रोसेस में। तो यहाँ फ्राई पैन में थोड़ा सा देसी घी हम डालेंगे, बहुत ज़्यादा घी डालने की ज़रूरत नहीं है। और इनको एक एक करके इस तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। ध्यान रहे ये बहुत जल्दी सिक कर तैयार हो जाते हैं। फ्लेम को मीडियम से हाई के बीच में ही रखा है नो डाउट। और ये अच्छे से क्रिस्पी होने तक हम इनको सेक लेंगे। बस इनको अलटते पलटते रहिए क्योंकि ये बहुत जल्दी सिक कर क्रिस्पी हो जाते हैं। तो इस तरीके से जैसे ही ये सारे ब्रेड जो हैं क्रिस्पी हो जाएंगे, हम इनको एक प्लेट में निकाल कर ले लेंगे। ये देखें कितना प्यारा गोल्डन ब्राउन कलर इनके ऊपर आ गया है। तो सारे जो ब्रेड स्लाइसेस हैं मैंने यहाँ एक प्लेट पर निकाल लिए हैं। अब आते हैं आगे। यहाँ चाशनी हमारी ल्यूकवार्म है, एकदम ल्यूकवार्म सी चाशनी में हम इन ब्रेड्स को गिरा देंगे इस तरीके से और अच्छे से डुबाकर इनको निकाल लेंगे साथ के साथ। बहुत देर डुबाकर रखने की ज़रूरत नहीं है, डालें और साथ के साथ इस तरीके से निकाल लें। उतनी ही देर में ब्रेड जो है पूरा जो मीठा है एब्जॉर्ब कर लेगी। उसके बाद हम इसको कस्टर्ड का जो हमने मिल्क बनाया है ना, वो नीचे डालेंगे और ऊपर से ये ब्रेड्स रखेंगे। इस तरीके से प्लेटिंग करेंगे, इनको सर्व करेंगे। पसंद आए तो लाइक करना, नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना।